हेलो फ्रेंड्स, हम VOLUME 6 पढ़ रहे थे। हमने पढ़ लिया था रूल नंबर 6 जो हमारा ईयरली विलेज रिटर्न होती है, वार्षिक ग्राम विवरणी होती है, यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। आज हम नेक्स्ट देखेंगे कस्टडी ऑफ गवर्नमेंट मनी, सरकारी रुपए की अभिरक्षा। For custody of cash and valuables iron safe supplied to every office. तो इसके लिए क्या किया जाता है, जो कैश होती है और वैल्यूएबल्स होती है उनकी कस्टडी के लिए प्रत्येक ऑफिस को आयरन सेफ मतलब कि लोहे की संदूक सप्लाई की जाती है। लार्ज हेड ऑफिस और जो बड़े हेड ऑफिस होते हैं supplied with 2 iron safes, तो उनको 2 आयरन, 2 लोहे की सेफ्स सप्लाई की जाती है, one for daily transaction and second for use as reserve safe. तो एक जो होती है उसमें से एक को डेली ट्रांजैक्शन जो होती हैं उनके लिए यूज़ किया जाता है और दूसरी को रिजर्व सेफ की तरह रखा जाता है। All money, currency notes, postage stamps, receipts for cash in custody of postmaster and treasurer. तो जो भी मनी होगी, करेंसी नोट्स होंगे, पोस्टेज स्टैम्प्स या रिसिप्ट्स होंगी कैश की, वो किसकी कस्टडी में रहेंगी? पोस्ट मास्टर एंड ट्रेजरर, उन दोनों की कस्टडी में रहेगी। No such money taken even temporarily into the private quarters और house of post master और एनी अदर पर्सन। और ऐसी मनी को ना ही वो जो पोस्ट मास्टर होगा अपने प्राइवेट क्वार्टर्स में लेके जाएगा, ना ही उसको अपने घर में लेके जाएगा और ना ही किसी तीसरे पर्सन के पास उसको लेके जाएगा। Also private money, property belonging to post master, any other person not kept in safes. और जो उसकी अपनी प्राइवेट मनी होगी, उसकी अपनी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी होगी, कोई भी चीज़ होगी या फिर किसी और पर्सन की, वो उसको भी सेफ्स में नहीं रखेगा। ड्यूरिंग एक्सटेंडेड आवर्स, काम के बढ़े हुए घंटों के समय post master arrange to supply cash, postage stamps, IPOs to concerned treasurer और पोस्ट मास्टर। तो जब भी काम के बढ़े हुए घंटे होते हैं, ठीक है, जो हमारे नाइट पोस्ट ऑफिस होते हैं जैसे, तो उसमें क्या होता है कि जो पोस्ट मास्टर होता है वो अरेंज करता है जो भी उसका कैश होता है, पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं या IPOs होते हैं, उनको सप्लाई करने का जो भी कंसर्न संबंधित ट्रेजरर या पोस्ट मास्टर होगा उसको। The balance of cash and other stamps, अब जो भी उसके पास कैश या अदर स्टैम्प्स का बैलेंस बच जाएगा, kept in safe at close of each day, तो प्रत्येक दिन के क्लोज होने पर वो उसको कहाँ पे रखेगा? सेफ में रखेगा। Mention in daily subsidiary account maintain for this purpose and sign by 2 or 3 officials concerned. इसके लिए क्या किया जाएगा, डेली सब्सिडारी अकाउंट एक मेंटेन उसमें मेंशन किया जाएगा और उसमें 2 या 3 ऑफिशियल जो इससे संबंधित होंगे उनके द्वारा साइन किया जाएगा। The balance in cash, postage and other stamps, IPOs extra kept locked up in office safe and then kept in reserve safe. तो जो भी उसके पास बैलेंस बच जाएगा, कैश हो चाहे पोस्टेज स्टैम्प्स या फिर अदर स्टैम्प्स या IPOs, जो भी उसका बैलेंस बचेगा उसको वो ऑफिस सेफ में लॉकअप करेगा पहले, फिर उसके बाद उसको जो रिजर्व सेफ होगी उसमें उसको रख देगा। The postage और other stamps put up in pockets, और जो पोस्टेज और अदर स्टैम्प्स होंगी उनको कहाँ पे रखेगा? पॉकेट्स में रखेगा, उसमें ही होती है सेफ में।
Which should be sealed and with insurance seal, और उनको जो पॉकेट्स होंगी उनको कैसे सील किया जाएगा, इंश्योरेंस सील के साथ सील करके। And pocket bear label sign by the head post master, और उसके ऊपर एक लेबल लगाया जाएगा जिस पे हेड पोस्ट मास्टर के साइन होंगे। And treasurer containing an entry of contents when any money stamps taken out of reserve safe bags pockets reserve and reseal and relabelled. तो इसके बाद क्या किया जाएगा, जो ट्रेजरर होगा वो उस जो भी उसके कंटेंट्स होंगे उसमें रखे हुए सेफ में, ठीक है, कोई भी मनी या वो जब भी उसको निकालता है तो उसकी एंट्री करता है। उसके बाद फिर से जब उसको वापस रखता है बैग्स या पॉकेट्स में तो उसको दोबारा से रीसील करता है और जो भी सील होती है उसको वापस लगाता है और उसके बाद जो उसको लेबल होता है उसको भी दोबारा से लेबल लगाता है। Safe from which daily transactions are carried, तो जिस सेफ का यूज़ जो डेली ट्रांजैक्शंस के लिए किया जाता है, portion of cash balance and stamp balance, तो एक हिस्सा, ठीक है, कुछ थोड़ा सा हिस्सा कैश का और स्टैम्प बैलेंस का जो होगा रिक्वायर्ड फॉर डेली यूज़, जो डेली यूज़ के लिए जिसकी ज़रूरत होगी। And few denominations of IPO, तो जो IPO होते हैं उनके प्रत्येक डिनोमिनेशन के थोड़ा सा पार्ट उसको लूज़ रखा जाता है ताकि अगर उसकी ज़रूरत पड़े तो वो सारे का सारा ना खोलना पड़े, जो लूज़ है उसमें से ही निकाल के दे दिया जाए। Every safe have two locks, तो जितनी भी संदूक होती हैं उनमें दो लॉक्स लगे होते हैं, one key kept by post master and other by treasurer. एक की पोस्ट मास्टर के द्वारा रखी जाएगी और दूसरी जो ट्रेजरर के द्वारा रखी जाएगी। Each head office should be provided with the chowkidar, तो जो हेड ऑफिस होते हैं वहाँ पे जो सेफ्स होती हैं उनके लिए चौकीदार भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं at the discretion of the head of circle, तो हेड ऑफ सर्कल के डिस्क्रिप्शन पर। आइडेंटिफिकेशन कार्ड्स, अब जो आइडेंटिफिकेशन कार्ड्स होते हैं इनके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। Conditions regarding issue and supply same as clause 63 of post office guide part 1, तो जो हमने पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट 1 में क्लोज नंबर 63 पढ़ा था कि आइडेंटिफिकेशन कार्ड होता है जो उसको उसके लिए उसको इशू करने के लिए जो कंडीशंस होती हैं और उसको सप्लाई करने के लिए जो कंडीशंस होती हैं वो हमने 63 में पढ़ा था, जैसे वैसे ही सेम है। आईडी कार्ड कंटेन्स, अब जो हमारा आइडेंटिटी कार्ड होता है इसमें क्या क्या होता है, full description of its holder, तो उसके जो होल्डर के बारे में उसके ऊपर फुल डिस्क्रिप्शन होगी कि उसका जो एड्रेस वगैरह होगा वो सारा कुछ होगा, his signature and photograph, उसके साइन होंगे और फोटो होगी। आईडी कार्ड is for, तो ये होता है किसके लिए, members of public, tourist, travelling representatives who find difficulty in establishing their identity in the town, तो जिनको भी अपनी आइडेंटिटी स्थापित करने में, किसी भी शहर में आइडेंटिटी स्थापित करने में कोई परेशानी हो तो उनके लिए आइडेंटिफिकेशन कार्ड बनाए जाते हैं। At the time of delivery contents should be carefully examined, तो जब डिलीवरी की जाती है जो कंटेंट्स होते हैं उनकी अच्छी तरह से जांच की जाती है। After delivery the number and office of issue the identity card, तो जब डिलीवरी की जाती है उसके बाद क्या किया जाता है, नंबर जो भी आइडेंटिटी कार्ड होता है उसका जो नंबर होता है और उसको जिस ऑफिस ने इशू किया है उसको पोस्ट ऑफिस द्वारा नोट किया जाएगा। और कहाँ पे नोट किया जाएगा? रिसिप्ट साइन बाई एड्रेसी। तो जो एड्रेसी रिसिप्ट साइन करेगा उसके ऊपर उसका नंबर और उसको किस ऑफिस ने इशू किया है, ये दोनों चीज़ें नोट की जाएगी। In case of wrong payment of money order और miss delivery of letter due to fraudulently use of ID card, तो अगर कहीं पे आईडी कार्ड का फ्रॉड में यूज़ किया है, उसका गलत यूज़ किया है, उसकी वजह से अगर कोई भी मनी ऑर्डर की रॉन्ग पेमेंट हो जाती है या मनी मिस डिलीवरी हो जाती है किसी लेटर की, तब क्या होगा? Postal officials will not be absolved of their responsibility. तो इसमें जो पोस्टल ऑफिशियल्स होंगे उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इन केस ऑफ डाउट, अगर कोई शंका है, जो पोस्ट मास्टर है, पेइंग पोस्ट मास्टर, जो पेइंग पोस्ट मास्टर होगा, should call for another evidence to establish their identity. तो पोस्ट मास्टर जो होगा उनसे कोई और एविडेंस मांग सकता है, उनकी आइडेंटिटी का कोई भी और एविडेंस मांग सकता है। Register in manuscript open in all head post office, और एक रजिस्टर खोला गया है प्रत्येक हेड ऑफिस पोस्ट ऑफिस में एक मैन्यूस्क्रिप्ट मतलब कि पांडुलिपि के रूप में एक रजिस्टर खोला गया है। The particulars of ID cards issued, तो जितने भी पार्टिकुलर्स होते हैं जो आईडी कार्ड इशू होते हैं, कॉपीड उसको उसकी कॉपी और उसका सीरियल नंबर जो उसको अलॉट किया जाता है आईडी कार्ड को, इन कंटिन्यूस कॉन्सिक्यूटिव सीरीज, तो उसमें एक लगातार सीरीज में वो लिखे होते हैं। Fees of identity card converted into postage stamps, तो जो आइडेंटिटी कार्ड की फ़ीस है उसको पोस्टेज स्टैम्प्स के रूप में दे सकते हैं। Loss of identity card duplicate may be issued, अगर जो आइडेंटिटी कार्ड है वो गुम हो जाता है तो इसके लिए जो डुप्लीकेट इशू कर दिया जाता है, बट उसके ऊपर क्या लिखा जाता है, marking duplicate in red ink, उसके ऊपर रेड इंक में डुप्लीकेट लिखा जाता है। Giving written declaration absolving the department from misuse of original, और साथ में डिपार्टमेंट को रिटर्न में लिख के देना पड़ता है कि जो ओरिजिनल है वो उसका कोई भी मिसयूज़ ना हो। Fees for issue of ID cards 9 rupees, validity 3 years, और जो आईडी कार्ड होता है उसको इशू करने की फ़ीस कितनी है, 9 रुपये, और उसकी वैलिडिटी कितनी होती है, 3 years. Application for issue of ID card, अब जो एप्लीकेशन होती है आईडी कार्ड के लिए also be made at sub office, तो वो सब ऑफिस में भी दे सकते हैं। The SPM after making enquiries forwarded the application to the head office for issue of ID card. तो इसमें क्या होता है कि जब भी कोई एप्लीकेशन है उसको सब ऑफिस में भी दे सकते हैं, बट जो उसके बाद क्या होगा कि एसपीएम जो सब पोस्ट मास्टर होगा वो उसके रिगार्डिंग पूरी इंक्वायरीज करेगा, जांच करेगा, उसके बाद निरीक्षण करेगा, फिर उसके बाद जो उसको हेड ऑफिस में के लिए फॉरवर्ड कर देगा, वहाँ को भेज देगा आईडी कार्ड इशू करने के लिए। Some important checks to be carried out by post master, अब कुछ चीज़ें हैं जो पोस्ट मास्टर को चेक करनी पड़ती हैं। Examination of delivery work of the subordinate office, तो जो डिलीवरी वर्क है, जो वितरण का काम है उसकी एग्जामिनेशन, उसका निरीक्षण जो उसके नीचे वाले पोस्ट ऑफिस होते हैं, जो सबऑर्डिनेट पोस्ट ऑफिस होते हैं, उनके डिलीवरी वर्क की examination. Post master inspect the articles received as undeliverable from subordinate office, तो जो पोस्ट मास्टर होगा वो क्या निरीक्षण करेगा कि जो आर्टिकल उसके नीचे वाले पोस्ट ऑफिस, जो उसके सबऑर्डिनेट ऑफिस होंगे, वहाँ से अनडिलीवरेबल आ रहे हैं, ठीक है, जिनका वितरण नहीं हो सकता, ऐसे उनके ऊपर रिमार्क लिख के आ रहे हैं, तो क्या होगा, so as to Check on the efficiency of their delivery work, तो उसके जो सबऑर्डिनेट ऑफिस होंगे जो वो अनडिलीवर आर्टिकल्स भेज रहे हैं वो उनको एग्जामाइन करेगा ताकि जो उनके काम की क्षमता है उसको वो जान सके। ऑन डेट ऑफ इंस्पेक्शन, अब जब इंस्पेक्शन होती है postmaster should take out contents of account bag और BO bags and separate and examine the articles sent to account office and undeliverable. तो जब भी इंस्पेक्शन होती है जो पोस्ट मास्टर होता है वो जो अकाउंट बैग में या फिर बीओ बैग में जो भी कंटेंट्स होते हैं उनको निकालता है और फिर उसके बाद उनको अलग करता है और फिर उनका निरीक्षण करता है जो भी आर्टिकल्स अनडिलीवरेबल बिना वितरण किए हुए अकाउंट ऑफिस को वापस भेजे गए हों। Any laxity of part of SP on part of SPM, तो SPM जो होगा सब पोस्ट मास्टर होगा उसकी कोई ढील की उसके किसी भी उसकी तरफ से कोई भी ढील हो तो उसके लिए brought to the notice of superintendent, तो इसके लिए जो सुपरिटेंडेंट होगा उसके ध्यान में ये वाली बात लाई जाएगी। And in case of BO, अगर ब्रांच ऑफिस के केस में ऐसा होता है तो जो इंस्पेक्टर होता है उसके ध्यान में ये बात लाई जाएगी। His test should be applied twice in each month, तो ये वाला जो टेस्ट होगा, ठीक है, उसकी जो वो पोस्ट मास्टर जो उसकी एफिशिएंसी चेक करेगा वो जो टेस्ट होगा वो एक महीने में वो दो बार करेगा। And result of test should be noted in his order book, और जो उसका रिजल्ट निकलेगा वो अपनी ऑर्डर बुक में उसको नोट करेगा। Examination of stamp advances with assistant and vendors, तो जो उसके स्टैम्प एडवांसेस होते हैं मतलब कि जो असिस्टेंट्स होते हैं और वेंडर्स होते हैं, विक्रेता होते हैं, उनके पास स्टैम्प एडवांसेस होते हैं कि उन्होंने स्टैम्प्स पहले रखी हुई होती हैं, फिर वो बेचते हैं, उसकी जो मनी जमा हो, पैसे जमा होते हैं, फिर वो उसको ऑफिस में जमा करवाते हैं। तो ऐसी जो स्टैम्प्स एडवांसेस होते हैं उनकी जो एग्जामिनेशन होती है, उनकी जो निरीक्षण होता है वो कैसे होता है। The post master should satisfy himself from time to time, तो इसके लिए जो पोस्ट मास्टर होगा वो अपने आप को समय समय पर इस चीज़ की निरीक्षण करेगा और फिर अपने आप को सेटिस्फाई करेगा, संतुष्ट करेगा। क्या संतुष्टि करेगा वो कि balance of postage stamps held by different officials are correct and stamps found with vendors are in good conditions and genuine, कि जो भी ऑफिशियल्स है, जो भी डिफरेंट ऑफिशियल्स हैं उनके पास जो पोस्टेज स्टैम्प्स हैं, ठीक है, वो ठीक है और वो गुड कंडीशन में है और ठीक कंडीशन में है और जेन्युइन है, ठीक है। ये वाली वो चीज़ चेक करेगा टाइम टू टाइम और अपने आप को संतुष्ट करेगा। The check should not be made on fixed dates, और जो ये वाला चेक करेगा वो फिक्स्ड डेट नहीं है इसके लिए कि वो इसी तरीके को करेगा, वो किसी भी समय कर सकता है। The result of surprise check recorded, और जो सरप्राइज चेक होगा, ठीक है, वो किसी भी समय चेक कर सकता है। तो ऐसे चेक जो होंगे उसके जो रिकॉर्ड होंगे इन his order book, तो उसको अपनी रिकॉर्ड बुक में जो ऑर्डर बुक होगी उसमें रिकॉर्ड करेगा। Which should be submitted to inspecting officer for review, और उसके बाद जो किसको वो रिव्यू करने के लिए प्रेजेंट करेगा, तो जो इंस्पेक्टिंग ऑफिसर होंगे, जो भी निरीक्षण करने वाले ऑफिसर होंगे, उनको वो सबमिट करेगा रिव्यू करने के लिए। उसके बाद आता है हमारे पास सुपरविजन ऑफ सोर्टिंग, तो छंटाई का पर्यवेक्षण। Post master pay special attention to duty of supervising, तो इसके लिए पोस्ट मास्टर स्पेशल ध्यान देता है कि जो छंटाई का काम है वो उसके पर्यवेक्षण के लिए वो स्पेशल ध्यान देगा।
The work of sorting department to ensure accuracy of sorting, तो जो वर्क है सॉर्टिंग डिपार्टमेंट का वो बिल्कुल ठीक तरीके से हो रहा है या नहीं। Once in a month post master examine every employed assistant in sorting department. तो जो सॉर्टिंग डिपार्टमेंट में जो भी असिस्टेंट्स काम कर रहे होंगे, ठीक है, जो भी कार्यरत होंगे, पोस्ट मास्टर उनको एक महीने में उनको एग्जामाइन करेगा, उनका निरीक्षण करेगा। Note result in his order book, और जो उसका रिजल्ट निकलेगा वो अपनी ऑर्डर बुक में लिखेगा। Examine the contents on of mail bags under preparation for dispatch and check whether articles faced and properly bundled are clearly stamped, note the result in his order book. तो इसके साथ वो क्या करेगा, कंटेंट्स होंगे उनकी भी निरीक्षण करेगा, उनको भी एग्जामाइन करेगा कि उनके ऊपर जो स्टैम्प्स हैं उनको अच्छी तरह लगाया गया है, क्लियर है या नहीं है, या फिर उनको विरूपित, उनके ऊपर जो पोस्टेज स्टैम्प्स वगैरह हैं उनको विरूपित किया गया है या नहीं। तो ये सारी चीज़ें वो चेक करेगा और जो इसका रिजल्ट निकलेगा वो अपनी ऑर्डर बुक में लिखेगा। Check on clearance of letter boxes. अब जो लेटर बॉक्सेस होते हैं उनकी क्लियरेंस को भी वो चेक करता है। The post master test the punctual clearance of outside letter boxes by posting test letters addressed to himself and note the result in his order book. तो इसके लिए पोस्ट मास्टर क्या कहता है कि जो उसके ऑफिस से, ठीक है, जो भी बाहर जो भी लेटर बॉक्सेस लगे होते हैं उसके ऑफिस से दूर, तो उनमें वो एक लेटर डाल देगा जिसमें उसके खुद के लिए वो एड्रेस्ड होगा कि उसके ऊपर जो एड्रेस लिखा होगा वो खुद पोस्ट मास्टर का होगा, ठीक है। अगर तो जो पोस्टमैन होगा उसको क्लियर करेगा लेटर बॉक्स को तो वो जो लेटर होगा वो पोस्ट मास्टर तक पहुंच जाएगा, अगर नहीं करेगा तो वो नहीं पहुंचेगा। तो इस तरह वो उसको चेक करता है। Checking of undeliverable articles return by postman. तो जो आर्टिकल्स रिटर्न किए जाते हैं पोस्टमैन द्वारा एज अनडिलीवरेबल, कि जिनकी डिलीवरी नहीं हो सकती है, ऐसे आर्टिकल्स जो पोस्टमैन द्वारा रिटर्न किए जाते हैं, the postmaster should check articles return undeliverable by postman and see that the postman number and reason for non delivery noted on each article return. तो ऐसी स्थिति में पोस्टमास्टर क्या एग्जामाइन करेगा, क्या वो चेक करेगा कि जो पोस्टमैन रिटर्न कर रहा है आर्टिकल उसके ऊपर जो रिटर्न का जो उसकी नॉन डिलीवरी का रीज़न है, जो उसका कारण है, वो उसने उसके ऊपर लिखा है या नहीं। Post master satisfy himself before placing such articles in deposit as unclaimed. तो ऐसे आर्टिकल्स को unclaimed as unclaimed in deposit, मतलब कि उनको डिपॉजिट में रखने से पहले, ठीक है, अनक्लेम्ड की तरह डिपॉजिट में रखने से पहले वो खुद को सेटिस्फाई करेगा कि ये एक्चुअली में अनडिलीवरेबल है या पोस्टमैन ऐसे ही उनको डिपॉजिट में रख रहा है। If not satisfied, अगर वो संतुष्ट नहीं होता है, again send out the article by other postman और हेड पोस्टमैन। तो फिर क्या करेगा पोस्टमास्टर जो होगा उस आर्टिकल को दोबारा से डिलीवरी के लिए भेजेगा, बट अब जो पिछले पोस्टमैन को नहीं भेजेगा, वो नए पोस्टमैन को किसी और को भेजेगा या फिर जो हेड पोस्टमैन होगा उसको भेजेगा। And if then article deliver post master call the, तो अगर फिर उसके बाद जब वो दोबारा से उसको भेजेगा फिर वो डिलीवर हो जाता है आर्टिकल, तो पोस्टमास्टर जो है बुलाएगा Postman who originally brought back the article as undeliverable, तो जो पोस्ट मास्टर होगा जिस पोस्टमैन ने, ठीक है, वो आर्टिकल अनडिलीवरेबल की तरह उसको रिटर्न किया था उसको बुलाएगा। The result of test noted by the postmaster in his order book, और जो इसका रिजल्ट होगा वो पोस्ट मास्टर अपनी ऑर्डर बुक में नोट करेगा। Examination of articles in deposit in detail, तो जो हमारा आर्टिकल, जो भी आर्टिकल्स डिपॉजिट में रखे होंगे उनकी एग्जामिनेशन, उनका निरीक्षण। The postmaster examine articles to be placed in department as well as those they already in deposit, see that they are not detained unnecessarily. तो इसमें क्या है हमारे पास, जो पोस्ट मास्टर होगा वो एग्जामिन करेगा, वो निरीक्षण करेगा कि जो भी आर्टिकल्स डिपार्टमेंट में डिपॉजिट में रखे गए हैं या जो पहले से ही डिपॉजिट में है, कहीं उनको बिना वजह तो नहीं डिटेन करके रखा गया है। All refused articles sent to RLO और return to office of posting by first mail. तो जितने भी रिफ्यूज्ड आर्टिकल्स होंगे, ठीक है, जिनको लेने से इनकार कर दिया गया होगा, उनको RLO return letter office में भेज दिया जाएगा, या फिर जो हमारे पास ऑफिस, जो उनके पोस्टिंग वाले ऑफिस होंगे जहाँ से वो भेजे गए हैं, उनको वहाँ के लिए फिर से वापस भेज दिया जाएगा बाई फर्स्ट मेल, फर्स्ट मेल की में उसको वापस भेज दिया जाएगा। And unclaimed articles immediately after expiration of prescribed period, और जो अनक्लेम्ड आर्टिकल्स होंगे उनको कब भेजा जाएगा, जब उनका जो प्रेस्क्राइब्ड पीरियड है, निर्धारित समय है, उसकी एक्सपायर हो जाने के बाद उनको भी वापस भेज दिया जाएगा। Note result of this examination is order book, तो इसमें वो जो भी रिजल्ट निकलेगा उसको अपनी ऑर्डर बुक में नोट करेगा। तो इसमें मेन क्या है कि वो चेक करेगा, ठीक है, जो भी आर्टिकल्स डिपॉजिट में रखे गए हैं कि वो कहीं बिना वजह ही तो डिपॉजिट में तो नहीं है। अगर डिपॉजिट बिना वजह डिपॉजिट में है तो वो उनको RLO में भेज देगा या फिर जो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग होगा वहाँ पे भेज देगा, ठीक है। और अगर हमारे पास अनक्लेम्ड आर्टिकल्स हैं, ठीक है, जिनके ऊपर जिनका एड्रेस ही नहीं मिला या जिनके ऊपर कोई क्लेम करने वाला नहीं है, तो ऐसे आर्टिकल्स को जब उनका प्रेस्क्राइब्ड पीरियड ख़त्म हो जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स के लिए जितना निर्धारित समय होता है कि पोस्ट ऑफिस में इतने टाइम के लिए उसको रख सकते हैं, तो उस समय के समाप्त होने के बाद उसको भी RLO में भेज देगा या फिर जो अगर एड्रेस होगा वो सेंडर का तो उसको ऑफिस ऑफ पोस्टिंग के लिए भेज देगा। Check on clearance of letter boxes, तो जो लेटर बॉक्सेस होते हैं उनकी क्लियरेंस को चेक करना। The post master should frequently check letter boxes to ensure that they are cleared punctually. तो जो पोस्ट मास्टर होगा उनको चेक करेगा कि जो लेटर बॉक्सेस हैं वो पंक्चुअली क्लियर हो रहे हैं या नहीं है, उनको क्लियर किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। See hours plates are punctually and correctly changed, और उसके बाद वो चेक करेगा कि जो आवर प्लेट्स होती हैं जो लेटर बॉक्सेस के ऊपर लगी होती हैं कि उनको ढंग से पंक्चुअली या फिर करेक्टली सही तरीके से उनको चेंज किया जा रहा है या नहीं। See that letter box attendants leave office for their beats and return to office at fixed time. और उसके साथ साथ वो ये भी देखेगा कि जो लेटर बॉक्स अटेंडेंट्स हैं, ठीक है, जिन्होंने लेटर बॉक्स को क्लियर करना है या फिर आवर्स प्लेट चेंज करनी है, वो जो ऑफिस है जहाँ पे वो अपनी डाक लेके आएंगे या फिर डाक लेके जाते हैं, वहाँ से वो अपनी बीट के लिए समय से जा रहे हैं और फिर जो वहाँ से वापस आ रहे हैं वो समय से आ रहे हैं या नहीं, वो ये सारी चीज़ें भी चेक करेगा। इंस्ट्रक्शन स्लिप, फ्रेंड्स हम ये वाली चीज़ें पहले भी पढ़ चुके हैं कि जैसे इंस्ट्रक्शन स्लिप होती है, इसमें क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति जो अपने आर्टिकल के रिगार्डिंग कोई भी इंस्ट्रक्शन देना चाहता है कि उसकी डिलीवरी के रिगार्डिंग या उसकी रीडायरेक्शन के रिगार्डिंग या उसको रिटर्न करने के लिए, तो वो इंस्ट्रक्शन स्लिप देता है। The members of public give written instructions delivery return of their articles. तो वो रिटर्न में इंस्ट्रक्शन देगा जो उसका आर्टिकल होगा उसकी डिलीवरी के लिए, उसकी रिटर्न के लिए, उसकी रीडायरेक्शन के लिए। In large offices furnish these instructions on instruction slip. अब जो बड़े ऑफिसेज होते हैं वहाँ पे जो ये वाली इंस्ट्रक्शंस होती हैं वो इंस्ट्रक्शन स्लिप में लिखी जाती हैं। Instruction slip prepared in duplicate by carbonic process. तो जो इंस्ट्रक्शन स्लिप होती है वो कैसे बनाई जाती है, वो डुप्लीकेट में बनाई जाती है, मतलब कि उसकी दो कॉपीज़ बनाई जाती हैं कार्बन पेपर रख के। The carbon copy sent to head assistant और retain carbon copy and return original due acknowledgement the carbon copy. तो जो कार्बन कॉपी होगी वो किसके द्वारा रखी, किसको भेजी जाएगी, वो जो हेड असिस्टेंट होगा उसको भेज दी जाएगी। Letters of instruction secured in daily bundles. तो जो इंस्ट्रक्शन के लिए लेटर्स होंगे वो कहाँ पे रखे जाएंगे, जो डेली बंडल्स होंगे उनमें सिक्योर किया जाएगा उनको। Letters of instructions intended for town offices. तो टाउन ऑफिस में के लिए जो भी लेटर ऑफ इंस्ट्रक्शन होंगे उनको कहाँ भेजा जाएगा, transferred to registration department by first mail. तो उनको रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को भेज दिया जाएगा फर्स्ट मेल के through. Book of addresses instruction, अब ये क्या होती है, office no instruction slip procedure. तो ये कहाँ पे यूज़ होती है, जहाँ पे इंस्ट्रक्शन स्लिप वाला प्रोसीजर है वो नहीं अवेलेबल है, वहाँ पे ये बुक ऑफ एड्रेसेस इंस्ट्रक्शन ये वाली चीज़ यूज़ होती है। Instructions regarding redirection, delivery of registered article, payment of money orders to authorized agents recorded by deposit assistant in form M32। तो ये वाली चीज़ याद रखनी है कि जो बुक ऑफ एड्रेसेस इंस्ट्रक्शन होती है इसमें कौन से फॉर्म में इसको मेंटेन किया जाता है, M32 में। तो कोई भी इंस्ट्रक्शन है, कोई भी निर्देश है रीडायरेक्शन के रिगार्डिंग, डिलीवरी जो आर्टिकल्स है, रजिस्टर्ड आर्टिकल्स हैं उनकी डिलीवरी के रिगार्डिंग या मनी ऑर्डर्स की पेमेंट के रिगार्डिंग, ठीक है, कोई भी ऑथराइज्ड एजेंट को, तो उनको कहाँ पे रिकॉर्ड किया जाएगा, तो जो डिपॉजिट असिस्टेंट होगा उसको फॉर्म M32 में उनको रिकॉर्ड करेगा, known as book of addresses instruction. और इसको क्या कहते हैं, book of addresses instruction. In each book instruction recorded briefly and clearly in column purport of instructions. तो इसमें प्रत्येक बुक में जो इंस्ट्रक्शंस होंगी उनको ब्रीफली और क्लियरली रिकॉर्ड किया जाएगा। Instructions communicate to postman and department concerned. और फिर जो इंस्ट्रक्शंस होंगी वो पोस्टमैन को बताई जाएंगी या फिर जो संबंधित डिपार्टमेंट होगा उसको बताई जाएंगी, क्योंकि जो भी इंस्ट्रक्शन है, अब आर्टिकल तो पोस्टमैन ही डिलीवर करने हैं, तो जो इंस्ट्रक्शन होंगी वो पोस्टमैन को बताना ज़रूरी है और साथ में जो उसका संबंधित डिपार्टमेंट होगा उसको भी बताई जाएंगी। For temporary and permanent instructions, अब कुछ टेम्परेरी और परमानेंट इंस्ट्रक्शंस होती हैं, separate book of addresses instruction, तो इसके लिए अलग अलग एड्रेसेस इंस्ट्रक्शन बुक होती है, ठीक है।
तो जब जो हमारी अलग अलग बुक होती हैं जो इंस्ट्रक्शन की, तो इसमें जो टेम्परेरी इंस्ट्रक्शन बुक होती है वो कितने समय के लिए वैलिड होती है, 3 मंथ के लिए। और जो परमानेंट इंस्ट्रक्शन होती हैं वो कितने समय के लिए वैलिड होती हैं, 3 ईयर्स के लिए। उसके आगे आता है हमारा beat instruction register in large office where instructions are many. तो जब बड़े लार्ज ऑफिस होते हैं, ठीक है, जो बड़े ऑफिस होते हैं वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस भी बहुत ज़्यादा होंगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, beat instruction register maintain in delivery department. तो जो डिलीवरी डिपार्टमेंट होता है उसमें एक बीट इंस्ट्रक्शन रजिस्टर मेंटेन किया जाता है। Instructions of addressee recorded for communication to postman. तो जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं, जो भी निर्देश होते हैं एड्रेसी के, उनको रिकॉर्ड किया जाता है और पोस्टमैन को बताया जाता है। It may either kept in separate book of addressees instruction on it manuscript, separate page assign to each beat. तो इसमें क्या होता है कि प्रत्येक बीट के लिए अलग अलग पेज असाइन किया होता है। And postman obtain in register against entries of instruction. तो पोस्टमैन जो होगा अपनी बीट के हिसाब से उसको देख लेगा। Beat list maintained for and prepared for. तो जो बीट लिस्ट होती है इसमें क्या होता है, guidance of delivery assistant in office and copy of same furnished to postman for his guidance. तो जो हमारी बीट लिस्ट होती है वो किसके लिए बनाई जाती है और किसके लिए उसको तैयार किया जाता है, तो जो डिलीवरी असिस्टेंट होता है उसके लिए, और उसकी एक कॉपी जो पोस्टमैन होता है उसको भी दी जाती है। उसके बाद आते हैं हमारे डिस्पोजल ऑफ अनक्लेम्ड लेटर्स। तो जो हमारे अनक्लेम्ड लेटर होते हैं, ठीक है, उनका डिस्पोजल, उनका निपटान कैसे किया जाता है। Unclaimed articles forwarded to RLO। तो जो भी अनक्लेम्ड आर्टिकल्स होते हैं, ठीक है, जिनके ऊपर कोई भी क्लेम नहीं करता है कि मेरा है या मेरा है, कोई भी उसके ऊपर क्लेम ही नहीं करता है, तो उनको RLO को भेज दिया जाता है। रिटर्न लेटर ऑफिस होता है वहाँ को भेज दिया जाता है। इन केस नॉन डिलीवरी, जब भी उनकी नॉन डिलीवरी होती है कि मतलब उनका वितरण ना हो पाए, तो उनको RLO को भेजा जाएगा। Mark with red ink on address side. तो अब हम कुछ पढ़ेंगे कि उन कुछ मार्क पढ़ेंगे, ठीक है, तो कि रेड इंक के साथ उनके ऊपर एड्रेस साइड के ऊपर लिखा जाएगा कब कौन सी सिचुएशन में कौन सा मार्क लिखा जाएगा, रिमार्क दिया जाएगा। तो लेफ्ट not known, तो ये वाला जो रिमार्क है कब दिया जाएगा, after 7 days all efforts for delivery have failed. तो लेफ्ट लिखा जाएगा या not known लिखा जाएगा, ठीक है, 7 दिन के बाद जब सारे ही प्रयास फेल हो जाएँ, ठीक है, आर्टिकल को डिलीवर करने के। Return direct to sender, name and address of sender clearly written outside the article. तो जो सेंडर होगा उसको डायरेक्ट उसको वापस कर दिया जाएगा अगर उसका जो एड्रेस है और नेम है वो और बाहर साफ साफ लिखा हुआ है। And other should be sent to RLO, और बाकी सभी को रिटर्न लेटर ऑफिस को भेज दिया जाएगा। जो हमारा पोस्ट असिस्टेंट होगा ऑर्डिनरी आफ्टर 1 मंथ, तो उसको साधारणतः, ठीक है, उसको पता ही है जैसे कि हम एक महीने के लिए उसको डिपॉजिट में रख सकते हैं, तो ऑर्डिनरली आफ्टर 1 मंथ, तो साधारणतः उसको एक महीने बाद return direct to sender in name and address clearly written outside the article. तो उसको जो सेंडर होगा उसको डायरेक्टली उसको रिटर्न कर दिया जाएगा अगर जो उसका नाम और एड्रेस है वो क्लियरली लिखा हुआ है आर्टिकल पर। एक्नॉलेजमेंट डिस्ट्रॉयड आफ्टर 4 मंथ्स, जो एक्नॉलेजमेंट्स होती हैं उनको 4 महीने के बाद डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है।
Packets of registered paper to, जो हमारे पास रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर के पैकेट्स होते हैं, to office of posting after 7 days, तो उनको 7 दिन डिपॉजिट में रखने के बाद ऑफिस ऑफ पोस्टिंग जो उनका भेजने वाला जो भी ऑफिस होगा उनको वापस कर दिया जाएगा। लेफ्ट इंडिया, अगर इंडिया छोड़ दिया तो ठीक है, टू RLO at once, तो अगर लेफ्ट इंडिया किसी के ऊपर रिमार्क दिया तो उसको RLO को भेजा जाएगा एक बार के लिए। डिसीज्ड, अगर किसी की मृत्यु हो गई है तो उसको भी RLO को भेज दिया जाएगा। रीडायरेक्टेड, तो रीडायरेक्टेड कब लिखा जाएगा? टू RLO at once, तो ऐसे आर्टिकल्स को जिनके ऊपर रीडायरेक्टेड लिखा हुआ है उनको एक बार के लिए RLO को लिए भेजा जाएगा, अनलेस जब तक कि the addressee और the redirecting office give instructions for article kept in deposit और unless the addressee is expected shortly. तो जो भी रीडायरेक्टेड आर्टिकल्स होंगे जिन पर रीडायरेक्टेड लिखा हुआ उनको RLO को भेज दिया जाएगा एक बार के लिए, जब तक कि अगर जो एड्रेसी है उसने कोई भी इंस्ट्रक्शन जो नहीं दे रखी है कि उसको डिपॉजिट में रखना है या उसको रीडायरेक्ट करना है, उसके बारे में कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दी है। फ्रॉम RLO, अब RLO से टू RLO at once, तो जो इस पर जो ऐसे आर्टिकल जिन पर फ्रॉम RLO लिखा हुआ है, unless the addressee is expected shortly और has give instructions for article kept in deposit, तो इसमें क्या होगा कि जो एड्रेसी होगा अगर उसने कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दे रखी है तो उसको फिर से एक बार के लिए RLO को भेज दिया जाएगा। Redirected from redirection of inland article, जब जो इनलैंड आर्टिकल्स होते हैं उनकी रीडायरेक्शन, तो ये वाली चीज़ भी फ्रेंड्स हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो इनलैंड आर्टिकल्स होते हैं उनकी रीडायरेक्शन कैसे होते हैं। May be redirected to any place within India, तो इनको इंडिया में किसी भी प्लेस में किसी भी और जगह के लिए रीडायरेक्ट किया जा सकता है served by inland post, but वो जहाँ के लिए रीडायरेक्ट करना है वो भी इनलैंड पोस्ट के द्वारा सर्व्ड की होनी चाहिए, मतलब कि वहाँ पे इनलैंड पोस्ट है वो सर्विस है जो अवेलेबल होनी चाहिए ऑन इंस्ट्रक्शन ऑफ एड्रेसी, और इंस्ट्रक्शन जो होगी एड्रेसी द्वारा दी जाएगी। All inland letters, letter cards and post cards and unregistered articles carried by air forwarded to new address by air, तो जो भी पोस्ट कार्ड या इनलैंड लेटर कार्ड या फिर रजिस्टर्ड या अनरजिस्टर्ड आर्टिकल बाई एयर आते हैं उनको नए एड्रेस के लिए फॉरवर्ड किया जा सकता है बाई एयर ही, और जो अदर आर्टिकल्स होंगे उनको सरफेस रूट से भेजा जाएगा। अगर जो एड्रेस है उसने कोई रिटन इंस्ट्रक्शन नहीं दिया है, कोई निर्देश नहीं दिया है, तो उनको सरफेस रूट से भेजा जाएगा। रीडायरेक्शन ऑफ फॉरेन आर्टिकल, जब जो हमारे फॉरेन आर्टिकल्स होते हैं उनकी रीडायरेक्शन कैसे होती है? Articles received in India by foreign post, तो जो आर्टिकल जब फॉरेन पोस्ट के थ्रू इंडिया में रिसीव होते हैं redirected to any place by foreign post, तो उनको फॉरेन पोस्ट से ही किसी भी और स्थान के लिए रीडायरेक्ट किया जा सकता है अकॉर्डेंस विद एड्रेसेस इंस्ट्रक्शंस, तो इसके लिए जो भी एड्रेसी ने निर्देश दिए होंगे उसके हिसाब से ये किया जाएगा। Treatment of articles presented for registration and preparation for dispatch, तो ये वाली चीज़ भी हमने पहले पढ़ी हुई है कि जो आर्टिकल्स रजिस्ट्रेशन के लिए प्रेजेंट किए जाते हैं पोस्ट ऑफिस में उनको तैयार कैसे करना है, ठीक है, उनको कब प्रेजेंट करना है और उनको कैसे डिस्पैच करना है। तो confirm all conditions post office guide, तो जो हमने पोस्ट ऑफिस गाइड में पढ़ी थी वो सारी कंडीशंस कंफर्म करेंगे कि ठीक है उनके हिसाब से पैक हुआ है या नहीं। एंड इन गुड कंडीशंस, और ये गुड कंडीशन में मतलब कि ठीक ठाक कंडीशन में होना चाहिए।
In case of letters with AD and parcels, तो ऐसे लेटर्स या पार्सल्स जिन पर AD लगी हुई हो, bear outside name and address of sender, तो इसके बाहर जो AD होगी उसके ऊपर जो नेम और एड्रेस होगा सेंडर का वो लिखा जाएगा। Article should be weighed for pre payment of registration fee, तो रजिस्ट्रेशन फ़ी की प्री पेमेंट के लिए जो आर्टिकल होगी उसका वेट किया जाएगा। Articles except inland letter card and letter cards intended to send by air, तो आर्टिकल्स जो इनलैंड लेटर कार्ड या लेटर कार्ड के सिवाय जो भी आर्टिकल्स हैं जिन्हें एयर द्वारा भेजा जाना है, superscribed words by air mail, तो उनके ऊपर क्या लिखा जाएगा, बाई एयर मेल लिखा जाएगा, और उनके लेवल के ऊपर क्या लिखा जाएगा, पर एवन बाई एयर मेल। तो ये वाली चीज़ भी हमने पढ़ी थी, अपने याद रखना है कि जो भी हमारे एयर मेल आर्टिकल्स होते हैं उनके ऊपर या बाई एयर मेल लिखा जाता है या फिर पर एवन या फिर बाई एयर मेल, ये चीज़ें लिखी जाती हैं। If acknowledgement required by sender, तो अगर जो सेंडर है भेजने वाला है उसको एक्नॉलेजमेंट चाहिए, ठीक है, जो डिलीवरी है उसकी एक्नॉलेजमेंट चाहिए, ठीक है, तो इस स्थिति में क्या होगा, एडिशनल पोस्टेज स्टैम्प्स, तो इसके लिए एडिशनल ठीक है पोस्टेज स्टैम्प्स लगानी पड़ेंगी या उसको जो भी फीस होगी AD की वो देनी पड़ेगी। Word AD superscribed on the article, और उसके साथ जो आर्टिकल होगा उसके ऊपर क्या वर्ड लिखा जाएगा, AD। Receipt prepared from register journal, तो जो रजिस्टर जर्नल होगा उससे रिसिप्ट प्रिपेयर की जाएगी, तैयार की जाएगी, एंड गिव टू सेंडर, और जो सेंडर होगा भेजने वाला होगा उसको दे दी जाएगी। Receipt from register journal contain entries with ink, तो जो रिसिप्ट दी जाएगी सेंडर को उसमें जो रजिस्टर जर्नल से निकाल के दी जाएगी तो उसमें क्या क्या लिखा होगा, पोस्टेज फिक्स्ड ऑन आर्टिकल्स, तो जो भी पोस्टेज आर्टिकल पे लगी होंगी, क्लास ऑफ आर्टिकल की आर्टिकल को रजिस्टर्ड भेज रहे हैं, उसकी स्पीड पोस्ट कर रहे हैं या एयर मेल है, जो भी उसकी क्लास होगी वो लिखेंगे। लेटर AD, उसके ऊपर वर्ड लिखेंगे AD अगर उसके साथ कोई AD लगी है। Air mail if an air mail article, ठीक है, उसके ऊपर एयर मेल लिखेंगे अगर वो एयर मेल आर्टिकल है। On top of the receipt, तो जो रिसिप्ट होगी उसके ऊपर लिखेंगे। Sign by counter assistant impressed with date stamp, जो उसके काउंटर असिस्टेंट होगा वो उसके ऊपर साइन करेगा और उसके ऊपर डेट स्टैम्प लगाई जाएगी। Number of receipt registration assistant AD fastened with letter on side containing sender's address, तो जो AD होगी वो कहाँ पे लगाई जाएगी, जहाँ पे सेंडर का एड्रेस होगा उस साइड में AD को लगाया जाएगा, वहाँ पे उसको बांधा जाएगा। उसके बाद आती है हमारे पास delivery of articles at post office. अब जो आर्टिकल्स हैं उनकी पोस्ट ऑफिस में डिलीवरी कैसे होती है। Registered insured valuable articles delivered during hours fixed for their booking, तो जो भी रजिस्टर्ड आर्टिकल्स वैल्यूएबल आर्टिकल्स होंगे उनकी डिलीवरी कब होगी पोस्ट ऑफिस पर, पोस्ट ऑफिस विंडो पर कब होगी उनकी डिलीवरी, जब उनको जो उनकी बुकिंग के लिए समय निर्धारित है, ठीक है, उन्हीं काम के घंटों के बीच उनकी डिलीवरी की जाएगी। Postal service registered including insurance and insured and parcel addressed to postmaster and articles other than VP collected at post office by addressee or messenger on registered O and parcel abstract entry delivered at post office window then delivered by assistant. तो अगर कोई भी आर्टिकल है, ठीक है, कोई भी जो रजिस्टर्ड विद जो इंश्योर्ड है या फिर पार्सल है जो पोस्ट मास्टर के एड्रेस पर भेजा गया है, ठीक है, पोस्ट मास्टर को एड्रेस्ड किया गया है या फिर कोई आर्टिकल है जो वैल्यूएबल नहीं है, ठीक है, अब वैल्यूएबल आर्टिकल के सिवाय कोई आर्टिकल है तो वो किसके द्वारा कलेक्ट किया जा सकता है, एड्रेसी या मैसेंजर के द्वारा कलेक्ट किया जा सकता है, ठीक है। On registered and parcel abstract entry, तो जो रजिस्टर्ड या पार्सल, ठीक है, इनमें से कोई भी सिचुएशन होगी, अगर लेटर होगा तो रजिस्टर्ड एब्स्ट्रैक्ट पे लिखा जाएगा, अगर पार्सल होगा तो पार्सल एब्स्ट्रैक्ट पे उसकी एंट्री की जाएगी। और क्या लिखा जाएगा, डिलीवर एट the window, कि इसको विंडो पे डिलीवर किया गया है, then deliver by assistant, और उसके बाद जो असिस्टेंट होगा वो उसको डिलीवर करेगा। Register including insured letter और parcel kept in deposit delivered at window after taking due, तो कोई भी आर्टिकल जिसको डिपॉजिट में रखा गया होगा, ठीक है, उसके ऊपर जो भी ड्यू होंगे उनको लेने के बाद जो आर्टिकल होगा उसकी विंडो पर डिलीवरी की जाएगी। रजिस्टर्ड आर्टिकल ऑफ लेटर और parcel mail including insured kept in deposit as unclaimed, तो कोई भी आर्टिकल, ठीक है, कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल या पार्सल मेल, ठीक है, इंश्योर्ड भी इसमें शामिल है, कोई जिसको डिपॉजिट में रखा गया है अनक्लेम की तरह, deliver at window any person subsequently claim as addressee, तो कोई भी पर्सन है, ठीक है, अचानक से क्लेम करता है कि वो एड्रेसी है, तो उसको जो डिलीवरी की जाएगी वो कहाँ पे की जाएगी, पोस्ट ऑफिस विंडो पर की जाएगी। Delivery of insured article on permanent ID, तो जो इंश्योर्ड आर्टिकल्स होंगे उनकी जो डिलीवरी होगी वो परमानेंट आईडी के ऊपर ही, ठीक है, होगी। पहले परमानेंट आईडी वो प्रेजेंट करेगा, उसके बाद ही इंश्योर्ड आर्टिकल की डिलीवरी होगी। ID for claimant for registered और insured articles accepted as satisfactory, postmaster और other official sign receipt under the words identification accepted. तो अगर कोई भी हमारे पास क्लेमेंट है जो आइडेंटिटी कार्ड अपनी आइडेंटिटी प्रेजेंट करता है, ठीक है, रजिस्टर्ड आर्टिकल या इंश्योर्ड आर्टिकल की डिलीवरी के लिए, तो ठीक है, उसको अगर सेटिस्फैक्ट्री, ठीक है, संतुष्टि के साथ उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है, तो पोस्ट मास्टर होगा या फिर जो अदर ऑफिशियल होगा वो साइन करेगा रिसिप्ट के नीचे और उसके ऊपर वर्ड्स लिखेगा आइडेंटिफिकेशन एक्सेप्टेड। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम यहीं तक पढ़ते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, thank you.